वेलकम फ्रेंड्स, चलिए आगे चलते हैं। अब है हमारा ईमेल। ईमेल का सबसे पहले फुल फॉर्म ध्यान रखना है, इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है। ईमेल का फुल फॉर्म क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक मेल। ईमेल यानी इलेक्ट्रॉनिक मेल। ईमेल या इलेक्ट्रॉनिक मेल इंटरनेट के माध्यम से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति या एक ही समय में अन्य लोगों को संदेश, पत्र या वीडियो या ग्राफिक्स भेजने के लिए कागज रहित विधि होती है। यानी डॉक्यूमेंट हम नहीं भेजते हैं, मतलब कागज़ में लिख के नहीं भेजते हैं, हम वहाँ भी लिख देते हैं इलेक्ट्रॉनिक और वो हमारा चला जाता है। कह रहा है पोस्ट ऑफिस की तुलना में ईमेल जो है बहुत जल्दी जाता है क्योंकि ये इंटरनेट से जाता है। ये 24 घंटे सातों दिन काम करता है, निःशुल्क होता है इंटरनेट पर, ठीक है। तो चलिए ईमेल में पहले इतना बात ध्यान में रखने के लिए हुआ कि ईमेल जो हमारा फुल फॉर्म होता है वो इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है, ठीक है। अब आगे है कुछ जो ईमेल है उसमें से है याहू मेल, हॉट मेल, जी मेल, है ना, गूगल का हम लोग जी मेल यूज़ करते हैं, और फिर रेडिफ मेल। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है जो हमारा ईमेल है उसका कुछ जो ईमेल है वो कौन-कौन सा है, याहू मेल है, हॉट मेल है, जी मेल है और रेडिफ मेल है। कहता है ईमेल कैसे काम करता है, तो ये तो आपको स्टेप ध्यान में उतना नहीं देना है, लेकिन हम यहाँ नीचे आते हैं, यहाँ पर जो आपको ध्यान में रखने के लिए है कि ईमेल भेजने के लिए आपको इंटरनेट कनेक्शन और मेल सर्वर पर पहुँच प्राप्त करने की आवश्यकता होती है जो आपके मेल को आगे भेजता है। इंटरनेट ईमेल भेजने के लिए उपयोग किए जाने वाले मानक प्रोटोकॉल एस एम टी कहते हैं, एस एम टी पी कहते हैं, जो जिसका फुल फॉर्म होता है यहाँ पर एस एम टी पी का सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, है ना। तो यहाँ आपको फिर ध्यान रखना है एस एम टी पी यानी सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। कहता है इंटरनेट पर ईमेल भेजने के लिए उपयोग किए जाने वाला मानक प्रोटोकॉल को जो है क्या कहते हैं, एस एम टी पी कहते हैं, जिसका फुल फॉर्म होता है simple mail transfer protocol, S M T P, simple mail transfer protocol. अब कहता है यह पी ओ पी सर्वर के साथ संयोजन के रूप में काम करता है। पी ओ पी का अर्थ होता है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। तो दो फुल फॉर्म यहाँ पर आप जरूर ध्यान में रखिए, फुल फॉर्म तो निश्चित तौर पर एग्जाम में आता है। S M T P, S M T का फुल फॉर्म होता है एस एम टी पी का, एस एम टी पी यानी simple mail transfer protocol, S M T P यानी सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। और फिर हमारा P O P, post office protocol, P O P का फुल फॉर्म हो गया पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल, ठीक है। कहता है जब आप एक ईमेल संदेश भेजते हैं तो आपका कंप्यूटर इसे एस एम टी पी सर्वर के माध्यम से रूट करता है, है ना। सर्वर ईमेल पते यानी एक, एक लिफाफे के पते के समान को देखता है और उसे प्राप्त करते के मेल सर्वर पर भेज देता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर कहता है ईमेल का जो कंपोनेंट है वो क्या क्या होता है, तो दो मुख्य भाग होता है। एक हमारा प्रथम जो मुख्य भाग होता है वो आईडी होता है, है ना, आईडी। जैसे हमारा मान लीजिए भरत भूषण 439 है तो वो हमारा हो गया। जैसे यहाँ पर है एस के शर्मा, ये इसका ये क्या हो गया, यूज़र आईडी हो गया, जो प्राप्त करता है यानी पाने वाले का मेल बॉक्स को दर्शाता है, है ना। इसका प्रथम भाग क्या होता है, यूज़र आईडी होता है, जैसे यहाँ पर है। और फिर एट द रेट का एक चिन्ह होता है, उसके बाद एट द रेट का चिन्ह होता है, उसके बाद होस्ट नेम होता है। जैसे यहाँ पे याहू है, किन्हीं का होता है जीमेल, है ना, जी मेल डॉट कॉम लिखा होता है। तो उसके बाद होस्ट नेम, जैसे कि यहाँ पर याहू आया है, और जिसे हम डोमेन नेम भी कहते हैं, है ना। तो यहाँ जो याहू है इसे हम डोमेन नेम भी कहते हैं या होस्ट नेम भी कहते हैं। ये मेल सर्वर को दर्शाता है, अर्थात वह कंप्यूटर जिसमें प्राप्तकर्ता का इलेक्ट्रॉनिक मेल बॉक्स है, है ना। आमतौर पर यह एक कंपनी या संगठन का नाम होता है, जैसे याहू कंपनी का नाम या संगठन का, जैसे गूगल, है ना, या जीमेल, है ना। कहता है डोमेन नेम के अंत में डॉट के बाद तीन या अधिक वर्ण होते हैं। यहाँ पर डॉट के बाद तीन या अधिक वर्ण, जैसे कि डॉट कॉम या डॉट जी ओ वी, है ना। जो टॉप लेवल डोमेन टी एल डी, अब यहाँ पे फिर से देखिए टी एल डी यानी top level domain, T L D top level domain का संकेत देता है। डोमेन नाम का यह भाग है जो उस संगठन या देश को इंगित करता है जहाँ होस्ट सर्वर स्थित है। या तो संगठन का नाम होगा या यहाँ पर देश का नाम होता है। तो जैसे यहाँ पर एस के शर्मा में ये एस के शर्मा हमारा क्या हो गया, यूजर आईडी हो गया, एट द रेट एक चिन्ह होता है यहाँ पर, और याहू हमारा होस्ट नेम या डोमेन नेम हो गया। जैसे जीमेल हमारा होस्ट नेम या डोमेन नेम हो जाएगा, है ना। और डॉट कॉम जो हो गया वो हमारा एक तरह से क्या हो गया, ये हो गया टॉप लेवल डोमेन का संकेत देता है, है ना। या डोमेन नेम के अंत में जो डॉट के बाद तीन या अधिक वर्ण होता है, जैसे कि डॉट कॉम या डॉट जी ओ वी, जो टॉप लेवल डोमेन यानी टी एल डी का संकेत देते हैं। डोमेन नेम का यह भाग उस संगठन या देश को इंगित करता है जहां पर होस्ट सर्वर स्थित होता है, है ना। तो फिर से एक बार हम रिपीट कर देते हैं। देखिए एस के शर्मा हमारा यूजर आईडी हो गया, एट द रेट चिन्ह हो गया, याहू हमारा क्या हो गया, तो होस्ट नेम या डोमेन नेम हो गया। जैसे जीमेल हमारा क्या हो जाएगा, होस्ट नेम या डोमेन नेम, और डॉट कॉम हमारा क्या हो गया, टॉप लेवल डोमेन हो गया, यानी T L D, T L D top level domain. चलिए अब आगे चलते हैं यहाँ पर नीचे ईमेल में, और आपको क्या ध्यान में रखना है, यहाँ हमें तो अभी लॉगिन कैसे करना है या ये उसमें मेल कैसे भेजेंगे ये हमें ध्यान में तो नहीं आएगा या नहीं रखना है। यहाँ हमको रखना है। अब जैसे यहाँ पर देखिए संदेश भेजने के लिए कौन सा बटन होता है मेल में, कंपोज बटन होता है, है ना। संदेश भेजने के लिए यदि आएगा कि ईमेल भेजने के लिए क्वेश्चन आ जाएगा, ईमेल भेजने के लिए या मैसेज भेजने के लिए जो ईमेल में कौन सा बटन होता है, कंपोज का बटन होता है। कंपोज बटन से हम क्या करते हैं, ईमेल भेज सकते हैं, ठीक।
यदि हम जिसको ईमेल भेजना चाहते हैं उसका एड्रेस हम कौन से फील्ड में लिखते हैं, तो टू वाले फील्ड में हम उसका एड्रेस लिखते हैं। यहाँ देखिए एक है टू, एक है सीसी और एक है बीसीसी। तो टू में हम उनका एड्रेस देते हैं जिसको हम मेल भेजना चाहते हैं, है ना। तो फील्ड में प्राप्तकर्ता यानी टू फील्ड में क्या होता है, पाने वाले का ईमेल देते हैं। इसमें हम एक से अधिक का भी दे सकते हैं। तो अब यहाँ क्वेश्चन आएगा, यदि आप एक से अधिक व्यक्तियों के लिए ईमेल आईडी देना चाहते हैं, यहाँ पर यहाँ जो टू है, टू में यदि हम एक से अधिक व्यक्ति का ईमेल आईडी देना चाहते हैं तो यहाँ हम कॉमा लगाकर ईमेल आईडी देते हैं, है ना, कॉमा लगाकर। क्वेश्चन आ जाएगा, एक से अधिक व्यक्तियों के लिए ईमेल आईडी को कैसे अलग किया जाता है, किसके द्वारा अलग किया जाता है, कॉमा, फुल स्टॉप, डैश के द्वारा। तो कॉमा आंसर हो जाएगा, है ना। क्या है, एक से अधिक व्यक्तियों के लिए ईमेल आईडी को क्या लगाकर जो है अलग किया जाता है, तो कॉमा लगाकर अलग किया जाता है। अब चलिए नीचे, यहाँ जो सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट में आप संदेश जो भी मैसेज भेज रहे हैं उसका हम कोई सब्जेक्ट दे सकते हैं। जैसे हम किसी को फोटो भेजेंगे तो लिख देंगे फोटो, हम किन्हीं को टेंथ मार्कशीट भेजेंगे तो सब्जेक्ट में लिख देते हैं टेंथ का मार्कशीट। सीसी क्या होता है, सीसी का ऐसे फुल फॉर्म होता है कार्बन कॉपी। सीसी का फुल फॉर्म देखिए क्या होता है, सीसी का फुल फॉर्म होता है कार्बन कॉपी। तो सीसी में क्या होता है, फील्ड में उन लोगों का पता हम टाइप करते हैं जिन्हें आप अपने संदेश की कार्बन कॉपी भेजना चाहते हैं, है ना। संदेश प्राप्त करने वाले सभी व्यक्ति उन लोगों को देख सकते हैं जिन्हें आपने सीसी में रखा है। तो सीसी हो गया, मतलब ये मैसेज भेजे और फिर से हम यही कार्बन कॉपी दूसरे को भी भेजना चाहते हैं, इनको पता नहीं चले कि इनको हमने मेल भेजा, तो यहाँ कार्बन कॉपी में देते हैं। फिर इन दोनों को पता नहीं चले कि इसमें इनको भी हमने मेल भेजा है, तो वो हम बीसीसी यानी ब्लैक कार्बन कॉपी में देते हैं। यहाँ पर देखिए बीसीसी का फुल फॉर्म होता है ब्लैक कार्बन कॉपी, बीसीसी का फुल फॉर्म होता है ब्लैक कार्बन कॉपी, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं यहाँ पर। अब यहाँ टेलनेट में आपको ध्यान रखना है कि टेलनेट एक नेटवर्क प्रोटोकॉल है जिसका उपयोग इंटरनेट या local area network LAN connection में किया जाता है, है ना। तो यहाँ पर लैन का लैन का फुल फॉर्म होता है लोकल एरिया नेटवर्क। एक और आपका यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म हो गया लैन, है ना। लैन, लैन, लैन का फुल फॉर्म क्या होता है, LAN, local local area network होता है। लैन का फुल फॉर्म क्या होता है, लोकल एरिया नेटवर्क होता है। लैन का फुल फॉर्म होता है लोकल एरिया नेटवर्क। और यहाँ कह रहा है टेलनेट, तो टेलनेट एक नेटवर्क प्रोटोकॉल है, इसे आपको ध्यान में रखना है कि टेलनेट एक क्या है, नेटवर्क प्रोटोकॉल है। टेलनेट एक नेटवर्क प्रोटोकॉल है जिसका उपयोग इंटरनेट या लोकल एरिया नेटवर्क यानी लैन कनेक्शन में किया जाता है, ठीक है। इतना आपको ध्यान रखना है यहाँ पर।
इसके बाद आया हमारा एफटीपी। एफटीपी में फिर से फुल फॉर्म याद रखिए, एफटीपी का फुल फॉर्म होता है file transfer protocol. FTP, FTP का फुल फॉर्म होता है file transfer protocol, FTP file transfer protocol. कहता है कोई भी नेटवर्क जो टीसीपी ऑब्लिक आईपी, अब टीसीपी आईपी का हमने फुल फॉर्म बताया था पहले, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, और आईपी का होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल। टीसीपी का क्या होता है? ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, और आईपी का क्या होता है? इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है ना। टीसीपी आईपी, यानी टीसीपी का फुल फॉर्म क्या हो गया? ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, और आईपी का क्या हो गया? इंटरनेट प्रोटोकॉल। तो कहता है कोई भी नेटवर्क जो टीसीपी या आईपी प्रोटोकॉल जैसे इंटरनेट या इंट्रानेट के रूप में का समर्थन करता है, उस पर फाइलों का आदान प्रदान करने के लिए आमतौर पर एफटीपी, इसी का फुल फॉर्म है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ आपको ध्यान रखना है, कोई भी नेटवर्क जो टीसीपी या आईपी प्रोटोकॉल का समर्थन करता है उस पर फाइलों का आदान प्रदान करने के लिए आमतौर पर एफटीपी का इस्तेमाल किया जाता है। फाइलों का आदान प्रदान करने के लिए, है ना, फाइलों का आदान प्रदान करने के लिए आमतौर पर एफटीपी का इस्तेमाल किया जाता है। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, है ना। तो फाइलों का आदान प्रदान करने के लिए आमतौर पर किसका इस्तेमाल किया जाता है? एफटीपी का, यानी file transfer protocol. Full form में भी है यहाँ पर कि फाइल ट्रांसफर, और कहा भी फाइलों का आदान प्रदान करने के लिए आमतौर पर क्या का इस्तेमाल होता है? एफटीपी यानी फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल का। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ पर है कि एफटीपी जो में दो कंप्यूटर शामिल होते हैं। पहला कंप्यूटर एफटीपी सर्वर होस्ट होता है। यह कंप्यूटर नेटवर्क पर अन्य कंप्यूटर से आने वाले कनेक्शन अनुरोधों को सुनता है। दूसरे कंप्यूटर को क्लाइंट कहा जाता है, जो एफटीपी क्लाइंट सॉफ्टवेयर का उपयोग करके एफटीपी से कनेक्शन बनाता है। एक बार कनेक्ट हो जाने के बाद क्लाइंट फाइल पर कई कार्य कर सकता है, जैसे कि सर्वर पर फाइल को अपलोड करना, सर्वर से फाइल को डाउनलोड करना, सर्वर से फाइल को हटाना या उसका नाम परिवर्तित करना। एफटीपी जो प्रयोग किया जाता है दूरस्थ कंप्यूटर के अप्रत्यक्ष या निहित इस्तेमाल को प्रोत्साहित करने के लिए, डाटा को कुशलतापूर्वक और विश्वसनीय तरीके से स्थानांतरित करने के लिए, है ना, फाइलों को साझा करने की प्रक्रिया को प्रोत्साहित करने के लिए। या सिंपल सा आप समझते होंगे, एनी डेस्क एक ऐप होता है, सॉफ्टवेयर होता है एनी डेस्क। एनी डेस्क के हेल्प से हम क्या करते हैं, कोई दूर में यदि कोई कंप्यूटर पे है, उनके कंप्यूटर पे कोई समस्या है, हम लोग यहाँ से उसको देख सकते हैं, कोई फाइल हम वहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कोई सॉफ्टवेयर वहाँ पर हम जो है इंस्टॉल कर सकते हैं, है ना। तो वही इसका भी उदाहरण हुआ हमारा किसका, एफटीपी का, ठीक है। तो चलिए ये चैप्टर हमारा जो है क्या हो गया, ख़त्म हो गया है। फिर नेक्स्ट डे हम जो है नए टॉपिक पर चलेंगे, या हम जो है beltron की जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होगी उस पर हम जो है डिस्कशन करेंगे। ठीक है, ओके, थैंक यू।